Hi guys welcome to my channel aaj ke is video में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़्यादा amazing remedy share करने वाली हूँ, जो ना सिर्फ आपके बालों की growth को प्रमोट करती है, बल्कि हेयर फॉल को ख़त्म करती है डैंड्रफ की प्रॉब्लम को ख़त्म करती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं let's get started. तो गाइस इस रेमेडी का मेन इंग्रेडिएंट है अनियन। यहाँ पे आपको जो है एक मीडियम साइज जो है अनियन लेना है। अनियन जो है हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। फ्रेंड्स, उसके बाद जो है अच्छे से किसने की मदद से कीस के जो है अनियन का जूस हमको यहाँ पे निकाल लेना है। अगर आपकी हेयर लेंथ जो है बहुत ज़्यादा शॉर्ट है या फिर लॉन्ग है या मीडियम है, उस अकॉर्डिंग आपको लेना है। गाइस, अनियन में होता है हाई अमाउंट सल्फर और अनियन जो होता है यह और ये जो हमारे हेयर फॉलिकल्स है उसको भी बहुत अच्छी तरीके से ठीक करता है। ठीक है, ये आपके स्कैल्प की ईचीनेस को भी खत्म करता है और ये हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है या फिर हेयर ग्रोथ होती ही नहीं है तो ये रेमेडी आपके हेयर के लिए परफेक्ट है। फ्रेंड्स, उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल आप किसी भी कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पॉजिटिव रूट थेरेपी का कैस्टर ऑयल है तो वो मैंने ऐड किया है। दो चम्मच कैस्टर ऑयल हमको इसमें ऐड करना है। गाइस, कैस्टर ऑयल जो है अगर हमारा गंजा भी सर है तो वहाँ पे भी बाल उगाने की ताकत रखता है। कैच कैस्टर ऑयल जो है हमारे हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और बालों को जड़ों से ही बहुत ज़्यादा मजबूत करता है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूंगी इवियन 400 की जो कैप्सूल है, ये आपको किसी भी केमिस्ट स्टोर पे बहुत ही इजीली मिल जाएगी। तो इसमें मैं ऐड करूंगी, ये हेल्दी हेयर देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, जो भी रेमेडी आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी, चाहे आपके बाल जो है लंबे होते ही नहीं है या फिर टूट जाते हैं या फिर हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, अक्सर जो है हम हेयर वॉश करते हैं उस टाइम हमको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है तो वो भी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी और बालों को जड़ों से ही मजबूत बनाता है। तो ये रेमेडी बनाने में जितनी आसान है उतनी ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो ये आपको जो है बस अपनी जड़ों पर अप्लाई करना है, पूरे हेयर पे अप्लाई करना है और एक घंटे के बाद जो है अपने हेयर को वॉश कर लेना है।
तो जो है जो भी शैम्पू आपको सूट करता हो, जो भी शैम्पू का इस्तेमाल करते हो, अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है या फिर जो भी प्रॉब्लम है आपकी हेयर से रिलेटेड, जो भी शैम्पू का इस्तेमाल आप करते हो, जो भी शैम्पू आपको बेसिकली सूट करता हो उसको लेना है। यहाँ पे मैंने जो है पैंटीन का हेयर फॉल कंट्रोल वाला लिया है, लेकिन जो भी बेस्ट शैम्पू है जो आपको सूट करता हो वो आपको लेना है। जितनी भी आपकी हेयर लेंथ है, मीडियम, शॉर्ट या फिर जो है जितनी भी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग आपको शैम्पू लेना है। उसके बाद एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि शैम्पू को कभी भी जो है डायरेक्टली अपने स्कैल्प पे अप्लाई नहीं करना चाहिए, उसको जो है वाटर में मिला के अप्लाई करना चाहिए। लेकिन मैं आज जो रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो उतनी ज़्यादा इफेक्टिव है। नॉर्मल वाटर में तो हम मिला ही सकते हैं, लेकिन ये जो रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये डबल बेनिफिट आपको देगी।
उसके बाद जो है हम यहाँ पे लेंगे चावल को मैंने जो है भिगो के रखा था, इसको थोड़ा साइड में कर देते हैं। चावल को जो है मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रखा था, दो या फिर डेढ़ दो घंटे के लिए मैंने भिगो के रखा था। अब जितनी देर के लिए चावल को अच्छी तरीके से धो के भिगो के रखोगे ना, चावल के पानी के जो है ना राइस वाटर के बहुत सारे बेनिफिट है हमारे हेयर के लिए। सबसे पहले तो ये हमारे बालों से जो है हेयर फॉल को ख़त्म करता है। इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ये हमारे बालों में शाइन ऐड करता है, बालों को जो है बहुत ही ज़्यादा सिल्की एंड स्मूथ बनाता है, शाइन ऐड करता है। लेकिन अगर आप इसको जो है भिगो के रखोगे डेढ़ से दो घंटा या फिर जितनी देर आप इसको भिगोना चाहते हो तो आप इसका डबल बेनिफिट देख पाओगे अपने हेयर के लिए। चावल को जो है अच्छी तरीके से मैंने धो लिया है, उसके बाद जो है इसको मैंने भिगो दिया था डेढ़ से दो घंटे के लिए। उसके बाद इसका वाटर जो है हम इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, वैसे तो डायरेक्टली चावल का जो पानी है उसको भी हम अपने हेयर पे स्प्रे कर सकते हैं विटामिन ई की एक कैप्सूल डाल के, वो भी एक बहुत ही आसान एंड इफ़ेक्टिव रेमेडी है। लेकिन क्योंकि हम शैम्पू में नॉर्मल वाटर तो ऐड करते ही है, तो हम चावल के पानी को ऐड करके जब हम अपने हेयर को वॉश करेंगे तो हमको डबल बेनिफिट देखने को मिलेंगे और हमारा हेयर फॉल ख़त्म हो जाएगा, हमारे जो हेयर है वो नेचुरली स्मूथ एंड शाइनी होने लगेंगे। इस रेमेडी को है ना आप अपना रूटीन बना लीजिए, जब भी आप अपने हेयर को वॉश करें ना तो इसी से वॉश करना। इसको बनाने में जो है ना दो से तीन मिनट लगेंगे, लेकिन जो है ये आपको रिजल्ट देगा ना, आपके हेयर शाइनी हो जाएंगे, हेयर फॉल ख़त्म हो जाएगा और smooth and soft and shiny hair आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने विटामिन ई की दो कैप्सूल को इसमें ऐड किया है। अच्छा गाइस, अगर बहुत सारे लोग ये पूछते कि विटामिन ई की कैप्सूल कहाँ पर मिलती है, तो केमिस्ट स्टोर पर बहुत ही ईजिली मिल जाती है। लेकिन अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन विटामिन ई के भी हमारे हेयर पे बहुत सारे फ़ायदे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है स्किप करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें ऐड करते हैं तो डबल बेनिफिट आपको देखने के लिए मिलेंगे। फ्रेंड्स, जो भी रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है। इसको मैंने बहुत टाइम से मैं इस्तेमाल इसको कर रही हूँ और जितने भी लोगों को मैंने बताया ना बहुत अच्छे बेनिफिट इनको मिले हैं। उसके बाद जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ aloe vera gel. Aloe vera gel को कैसे भूल सकते हैं हम। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, अगर आपके पास प्लांट का है ना तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ग्राजिया आपका जो है एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है। ये सारी ही चीज़ों को जो है अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छा गाइस, ये सारी चीज़ों को जो है अच्छी तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद अपने हेयर को वॉश करना है। जब भी आप अपने हेयर को वॉश करें ना तो इसी से ऐसे ही वॉश करना है आपको। बनाने में आपको दो से तीन मिनट लगेगा, लेकिन आप फर्स्ट यूज़ से ही बहुत अच्छा खासा फ़र्क देख पाओगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, शैम्पू डायरेक्टली कभी भी अपने स्कैल्प पे या हेयर पे अप्लाई नहीं करना चाहिए। उसमें नॉर्मल वाटर या फिर राइस वाटर को इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। ये रेमेडी बनाने में जितनी आसान है ना उतनी ही ज़्यादा इफेक्टिव है। I hope friends आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। अगर आप लोगों को पसंद आई हो ना तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जिन्हें हेयर से भी जुड़ी प्रॉब्लम्स है। और जाते जाते चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more video.